Hello everyone, welcome to career information. तो इस वीडियो में मैं आपसे जो recruitment share करने वाला हूँ, वो है IBPS के अंडर जो हर साल regional rural banks के लिए, यानि कि RRBs के लिए जो exam होता है, वो इस साल के लिए जो notification ने वो आ चुका है. ये जो exam है, ये चार post मतलब office assistant multipurpose, उसके बाद में officer, scale 1, scale 2 और scale 3, इन recruitments के लिए होता है, जो regional rural bankings के लिए, यानि कि जो भी states में regional rural bank होंगे, उसके लिए exam होता है. ओके, कितनी vacancy है, apply कैसे करना है, और क्या-क्या documents ज़रूरी है, ये सारी information जो है main-main information, मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊंगा. उससे पहले, इसका जो form fill up का date है, वो कल से आने की 7 जून से अल्रेडी शुरू हो चुका है, तो ये जो dashboard है, यहाँ पे तीनों post के लिए अलग से link दी है, तीनों यानि कि चारों post, scale 2 और scale 3 के लिए same link है, और scale 1 के लिए यहाँ से apply करना है, और office assistance के लिए आपको apply करना है, तो इस dashboard का link मैं आपको description में दे दूँगा, ताकि आपको जो भी post को apply करना है, separately आपको नहीं दूँगा, क्योंकि यही पे already सारे link है available, और उसके बाद second link जो मैं आपके साथ share करूँगा, वो है आपका main notification, तो सबसे पहले हम चलते है main notification के और, तो yes यह है इसका main notification, इसका भी link मैं आपको last में share कर दूँगा, description box में, ओके तो यह जो exam है, group भी office assistant का होता है, और group A में जो आते officers, यानि कि scale 1, scale 2 और scale 3, सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूँ, कि जिन भी बच्चों ने पहले exam दिया होगा, उनको पता है होगा ज़्यादा कुछ changes नहीं है, तो scale 1 और जो office assistant है, उसके लिए premium और mains दोनों होता है, और जो आपका scale 2 और scale 3 होता है, वहाँ पे सिर्फ आपका एक exam, यानि कि mains examination होता है, सेकंड चीज जो भी यह exams होते हैं, mostly यहाँ पे interviews नहीं है, आगे मैं आपको बताऊंगा, कैसे कैसे selection criteria वह भी मैं आपको बताऊंगा, तो participating जो RRBs है यानि कि, आपके state के इसाब से, आपके local language के इसाब से, आपको यहाँ पे choose करना है, तो जैसे कि अभी हाँ पे जो है, अंदरापदेश ग्रामिन विकास बैंक, तो आपका जो है तेलगु आपको पता होना ही चाहिए, तो आपकी जो local language है, उसके इसाब से ही आपको apply करना, यह चीज ध्यान रखना हो सके, तो आपका जो home state है, क्योंकि local language वही पे आपको पता होगी, तो यहाँ पे सारे banks दिये हुए है, उसके in detail vacancy भी मैं आपको आगे बताऊंगा, तो यह सारे आपके जो states है, यहाँ पे check करो आपके state में कौन सा bank है, कौन सा grammyn bank है, वो सारी information आपको यहाँ पे मिलेगी, उसके बाद में next जो है आपका eligibility criteria, उसके बारे में बात करेंगे, तो nationality के बारे में तो बात करने की जुरुवत है नहीं, age criteria के बारे में, तो आपका जो scale तरीका है, वो है 21 से लेके 40, जो senior manager का post है, उसके बाद में scale 2 में manager की जो post है, वहाँ पे 21 से लेके 32, उसके बाद में officer scale 1 जिसमें ज़ादा forms आते, 18 से 30 और जो office assistant है उसका 18 से 28 जिसमें भी बहुत सारे forms आते, mostly दो post के लिए बहुत ज़ादा forms आते, क्योंकि उसका reason भी है कि वो freshers के लिए है, और वहाँ पे eligibility criteria या फिर educational background बहुत simple है, ओके, तो यह है आपका age criteria, अभी इसमें आप जो है relaxation add कर सकते हो, अगर आप SCST category से हो, तो 5 साल आपको relaxation मिलेगा as per government norms, OBC के लिए 3 साल वही सारे rules, 10 साल आपके PWD और PWD प्लस आपके cast है, तो आपको उतना add करना पड़ेगा, या फिर आपका OBC है, तो आपको 13 साल, यानि कि ऐसे आपको add करना पड़ेगा, यह है आपका जो हमेशा होता है norms के इसाब से, जो government norms के इसाब से, वही यहाँ पे है, ओके, तो यह रहा आपका age criteria, देन आगे बढ़ते हैं, next है आपका सबसे important जो है, आपका educational qualification background, क्या होना चाहिए, तो जैसे मैंने आपको बताया, office assistant, यानि कि multi-purpose की जो post है, वहाँ पे bachelor degree in any discipline, तो graduation सिफ ज़रूरी है, और proficiency in local language, as prescribed by the participating RRBs, तो इसलिए मैंने आपको बताया, कि आपको local language पता होना, अच्छा होना जो proficiency, और computer का knowledge भी होना जरूरी है, बाकी experience निल, यानि कि कोई जरूरतनी experience नहीं होगा तो भी, उसके वादें officer scale जो 1 की post है, यहाँ पे आपका bachelor degree in any discipline from recognized university, और its equivalent preference will be given to the candidates, having degree in agricultural, horticultural, forestry, animal husbandry, तो यह सारे जो हैं जैसे कि law, management, economics and accountancy, तो इनको prefer किया जाएगा, बाकी भी apply कर सकते, IT वालों को भी prefer किया जाएगा, लेकिन बाकी भी apply कर सकते, मैंने already आपको बता दिया है कि local language, बहुत जरूरी है, क्योंकि सारे post के लिए जरूरी है वो, तो आप state से apply करोगे, तो अच्छे से यहाँ पर देख किया अपलाए करना, बाकी बात करेंगे scale 2 की, scale 2 में बहुत सारे post है, जैसे कि आपका है general banking officer, जिसमें आपका bachelor degree in any discipline, बाकी यहाँ पर दिया है, preference again इनको दिया जाएगा, उसमें आपका जो है दो साल का experience as an officer in a bank, और या फिर कोई financial institution में आपका होना ज़रूरी है, उसके बाद मैं बात करेंगे officer scale 2, जो है specialist officer manager की जो post है, उसके लिए बहुत सारे यहाँ पर stream है, जैसे कि IT officer, जिसमें आपका है recognized जो है इनिर्शिटी से आपका bachelor degree in electronics, communication, computer science, IT में होना चाहिए, with 50% of aggregate, एक साल का आपका यहाँ पर experience, जैसे मैंने आपको बता है scale 2 के लिए और scale 3 के लिए experience बहुत ज़रूरी है, उसके बाद में CA का जो है chartered accountant का, उसका भी एक साल का experience, उसके बाद में law officer, law आपका degree होगा, आपने किया होगा, तो आपको 2 साल as an advocate or should have worked and a law officer in bank, यह भी चलेगा, treasury manager का जो है MBA in finance यह भी चलेगा, एक साल का relevant experience ध्यान रखना, marketing officer का भी यहाँ पर MBA in marketing plus one year experience in relevant field, agricultural officer का जो है आपका जो है related to horticultural या फिर forest या agricultural engineering भी चलेगा, तो इन सारे इसमें अगर आपका degree है, प्लस आपका 2 साल का experience होना ज़रूरी है, scale 3 की जो post है, वो है senior manager, जहाँ पर bachelor degree in any discipline, again preference will be given, लेकिन यहाँ पर आपका 5 साल का experience, banking या फिर financial institution में होना चाहिए, तभी आप apply कर सकते हो, यानि कि दो जो post है पहले मैंने आपको बता है, जिसमें ज़्यादा forms आते हैं, क्योंकि बच्चे दोनों post के भी apply करते हैं, और आप apply कर सकते हैं multiple post भी, तो आप दोनों के लिए eligible हो, याद रखना जहाँ पर aggregate बोला है, वहाँ पर aggregate उतना ही होना चाहिए, उससे अगर थोड़ा भी कम होगा point में, तो आप eligible नहीं हो वो post के लिए, उसके बाद में fees के बार में बात करेंगे, officer scale 1, scale 2 and scale 3, तो उसके लिए fees जो है 175 SCST and PWD candidates, वही बाकियों के लिए 8.50 है, office assistant के लिए भी यहाँ पर same fees आपको देनी है, बात करेंगे online examination structure के, तो इसका structure बहुत simple है, सबसे important तो यह जान लो कि इसमें English नहीं है, आपको यहाँ पर मिलेंगे, और यहाँ पर आपके 40-40 question होंगे, सबसे पहले बात कर रहा हूँ, मैं office assistant की care, officer scale 1 का भी लगबख वही है, 40 question आपको यहाँ पर मिलेंगे, जो number of question 40 marks के लिए reasoning, उसके बाद में apti के लिए 40 question, 40 marks, और total आपके 80 marks का यह paper होगा, और ध्यान रखना, आपको सिर्फ 45 minutes मिलेंगे, एक गंटे से कम आपको यहाँ पर time मिलेगा, बहुत जादा score करते हैं, आप पिछला cut-off भी चेक कर सकते हो, इसके बाद मैं एक वीडियो उस पर भी बनाऊंगा, डीटेल में, खेर अभी exam को time है, officer scale 1 का भी यही है, तो अच्छे से preparation करो, reasoning और apt-ty अच्छा करो, क्योंकि जो है आपका premium यानि कि screening जो होता है, वो आपके दोनों इनी test पर depend करता है, बात करेंगे अभी next, जो है आपका main examination, यहाँ पे scale 1 और office assistant का ही क्यों दिया है premium, क्योंकि आपको scale 2 और scale 3 के लिए सीधा आपको क्या करना है, mains देना है, और एक चीज़, दोनों के लिए sectional cut-off भी होता है, लेकिन मैं उतना मानूंगा ने, क्योंकि आपको दोनों में score करना है, तभी आप अच्छे से इसमें marks लाप पाऊगे, उसके बाद मैं बात करेंगे main examination की जो है आपका office assistant का multipurpose, तो इसमें आपको लगबग है 5 section, जिसमें पहला reasoning है 40 question 50 marks के लिए, याद रखना composite time है यहाँ पर, कोई भी इसमें sectional time आपको नहीं मिलेगा, दो घंटे का, उसमें आपको पूछा जाएगा reasoning 40 question 50 marks जैसे मैंने बताया, computer knowledge का 40 question 20 marks, यादि के half marks होगा आपको एक question के लिए, general average 40 question 40 marks, English का जो है 40 question 40 marks, Hindi के लिए जो है, वो है 40 question 40 marks, and numerical ability, उके इसके लिए आपका 40 question 50 marks, अभी यहाँ पर अगर आप देखोगे, 4A and 4B पर dot किया है, उसका मतलब यह है कि आपको दोनों में से एक ही, जो है, वो section करना है, okay, whether आपको English करना है या फिर आपको हिंदी करना है, दोनों नहीं करने, आपको एक ही opt करना है, तभी आपके 200 questions होंगे, okay, scale 1 के लिए भी, जो है आपका pattern, वो है reasoning, again, 40 questions and 50 marks, computer knowledge भी उतना ही है, general awareness भी, again, आपको दोनों यहाँ पर मिलेंगे, और दोनों में से आपको एक choose करना है, apt आपको 40 questions, 50 marks, बस इतना फरक होता है कि जो office assistant, यानि की clerical level का जो post है, यहाँ पर आपको थोड़ा exam pattern simple मिलेगा, इसमें थोड़ा आपको इससे थोड़ा सा थोड़ा ज्यादा, मतलब उतना भी नहीं, थोड़ा सा फरक होता है, officer scale 1 का ज्यादा नहीं, okay, तो यह है आपका means का, उसके बाद में list of, yes, version of test, जो है आपका English, India या फिर medium, तो यहाँ पर दिया हुआ है, इसलिए मैं आपको बता है, local language आपका ज़रूरी भी है, अभी हम बात करेंगे single level examination, यानि कि जो मैं scale 2 की बात कर रहा था, general banking officer का मैं बता दू, reasoning, आपको computer knowledge, finance awareness यहाँ पर है, 40 questions, 40 marks, बाकि सब सेम है, okay, और यहाँ पर भी आपको एक opt करना है, और 200 marks का, 200, इसका question, 200 marks, 2 गंटे का paper रहेगा, specialized category के लिए भी, जो है skill 2 का, यहाँ पर आपको जो होता है, add-on वो होता है, professional knowledge, तो यह जो है, total 240 questions आपको होंगे, और 200 ही marks होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो हिंदी या English, आप चूज करेगे, वो 40 में से आपको, मतलब 20 marks है, यानि कि half a marks आपको मिलेगा, और computer knowledge भी वैसा ही है, इसलिए आपको एक section जादा है, scale 3 का, जो single examination है, उसके बारे में भी same है, यहाँ पर financial awareness से बस add-on और उसके जगह पर बाकी आपका same है, okay, top score तो खेर मैंने आपको बता दिये कि, depend करता है number of vacances कितनी है, और कितने लोगोंने score किया है, कैसा score किया है, उसके बारे में हम जब exam होगा, तब बात करेंगे previous year का क्या था, कैसा करना है, वो सारी चीज़े मैं आपको आगे बताओगा, खेर अभी जो important चीज़े मैं आपको बता दू, okay, men's का भी मैंने बता दिया, उसके बारे pre examination training भी ले सकते हैं, जो categories के अंडर है, वो online होता है mostly अभी, या offline भी शूरू हो सकता है, तो आप वहाँ पर yes no click कर सकते हो, जब आप form fill up करोगे, form में क्या-क्या लगेगा वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, मैंने जैसे आपको बताया कि depend on vacancies, merit list वेगरा generate होता है, क्योंकि इसमें जो interviews नहीं है, तो ये भी ज़रूरी है, document verification वेगरा आपको ज़रूरी है, उसके बाद में क्या-क्या लेके जाना है आपको ये सारी चीजे है, ID card, ID card का xerox वेगरा आपको लेके जाना है, exam time पे, अभी सबसे important जो आता है आपका how to apply, how to apply वाला पहला लिंक त कर चुके, चार चीजे आपको ज़रूरी है, सबसे पहले तो photograph, signature, left thumb and handwritten, ये चारो चीजे बहुत से बच्चों के already ready होगी, या फिर जो पहली बार form fill up कर रहे है, उनके लिए ज़रूरी है photograph, sign, left thumb and handwritten, याद रखना, handwritten note जो ये है, आए उसके बाद आपका नाम and आपको ये black ink pen से ही लिखो, सही रहेगा, और उसको scan करो, okay, capital letters ये वेगरे में नहीं लिखना है, आपको running handwriting में ही लिखना है, signature भी याद रखना, black ink, वही ज़रूरी है, और capital letters में sign भी नहीं होना चाहिए, okay, तो ये सारी चीजे scan करवा के आप already रख दो, उसका size क्या चाहिए, वो भी म उसका भी आपको receipt मिलेगा, वो आप save करके रख सकते हो, yes, call letters वेगर आपको जब मिलेंगे, मैं आपको बता दूँगा, यहाँ पे एक tentative जो IBPS हमेशा announce कर देता, और tentative ही इनका fix होता है, most of the time, सिर्फ COVID के ताइम पे थोड़ा बहुत हुआ था, so online मैंने जैसे मैं आपको ब प्री एक्जाम को, प्री एक्जाम ट्रेनिंग के लिए और 18 से 23 के बीच में वो होगा, यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है, in case if it is possible, save to hold P.E.T. तो यह सारा pandemic वेगरे के वजो से अभी उन्होंने यहाँ पे लिखा है, अगर कुछ प्रॉब्लेम रहा तो, बाद में बात कर प्रिलियम के आपके जो admit cards है, वो आजाएंगे आपके July August, July August में आपका जो है, July ending में ही आजाएगा, August में यह एक्जाम होगा, आपको पता है यह बहुत सारे shift में यह एक्जाम होता है, दो-दो वीक यह एक्जाम चलता है, क्योंकि Saturday Sunday होता है, result जो इसका तूरंत आ जाता ह है, September में आ जाएगा, उसके बाद में mains का जो आपका तभी September में ही आपका call letter आ जाएगा, September के ending या फिर October के starting में ही आपका mains होता है, क्योंकि IBPS जादा time नहीं देता है, कोई भी exam के लिए, declaration of result, और जो main single exam है, वहाँ पे class 2 और class 3 वालों का single exam हो जाएगा, declaration of result, जो है October में ही ह हो जाएगा call letter for interview, यानि कि scale 1, scale 2 और scale 3 के लिए जो interviews होंगे, उसके लिए October और November, अभी मैंने आपको बताया, interviews नहीं है, तो office assistant, यानि कि आपका clerk की multi-purpose की जो position है, वहाँ पे आपका interview नहीं होगा, वहाँ पे सीधा आपका क्या होगा, provisional allotment होगा, last में, ओके इसलिए यहा clerk का भी हुआ था, clerk के लिए कोई बी interview नहीं, लेकिन IBPSPO के लिए interviews है, SO के लिए interviews है, तो वैसे ही यहाँ पे scale 1, scale 2 और scale 3 के लिए interviews है, तो बहुत से बच्चे पूछ रहे थे कि office assistant या फिर इनके लिए है या नहीं, तो सिर्फ scale 1, scale 2, scale 3 के लिए interviews यहाँ पे है, जब आपके वो interviews खतम हो जाएंगे, उसके बाद ही office assistant का भी allotment आएगा, साधी में, तो january में आपका allotment हो जाएगा, thankfully आपको कोई bank मिल जाएगे, अभी है सबसे important, overall मैं सबसे पहले आपको बता दू, office assistant overall, मतलब पूरे इंडिया की बात करूँगा, तो office assistant की जो vacancies are total, वो है 4,400 के पर vacancy है लगबग, मतलब 2700 तक vacancy है, और पूरी जो निकली है, notification में वो है, 8100 के करीब vacancies, scale 1, scale 2, scale 3, और office assistant की, तो यह overall मैंने बता है, अभी यह जो है, आपका vacancies यहाँ पे in detail दिये, office assistant, bank के हिसाप से यहाँ पे vacancies दिये हुए है, vary हो सकता है, last year के हिसाप से, और एक चीज या फिर उसके आगे भी add हो सकता है, जैसे कि यहाँ पे कुछ banking है, गुजरात के है, बहुत सारे होता है, ओडिसा के है, उसके बाद में pondicherry के है, तो यह banks जो है, यहाँ पे non-reported है, या फिर ऐसा भी होता है, कोई bank और add करता है, तो vacancies जो है, यह increase ही होती है, मैं आपको य 4,400 के उपर, उस पर time waste नहीं करेंगे, so यहाँ पे है आपकी state के इसाफ से, जहाँ पे आप apply कर सकते हो, यानि कि अगर आप अंधर पदेश से हो, तो आप 3 bank को यहाँ पे apply कर सकते हो, यानि 3 banks के लिए आपका consideration होगा, वैसे ही बाकी states के लिए भी है, for example मैंने बता है, और य यह था office, आपका assistant का, उसके बाद मैं बात करेंगे, जो है, officer scale 1, उसके लिए भी हाँ पे state के इसाफ से, वही banks के अंडर जो vacancies है, जैसे मैंने आपको बता है, 2600 तक vacancy है, 2650 के उपर vacancy है, scale 2 का भी यहाँ पे डिवा है, scale 2, scale 3 में जो है vacancies थोड़ा कम होते है, थोड़ा मतल तो इसका reason है, बाकि आप वो post के लिए भी apply करना है, तो आप देख सकते हो, CA वेगरा सारे के लिए आप पे दिया हुआ है, NR तो बहुत जगा पे, तो वो report हो जाएगा, last में आपको आ जाएगा, examination centers वही है, जो IBPS हमेशा करता है, premiums के लिए जादा होते है, और mains के लिए बात करेंगे sign की, तो 10-20 KB के अंडर, या दरकना JPJ format में हो तो सही है, उसके बाद में आपका next है, वो आपका left thumb, 20-50 KB, और 50-100 KB के अंडर आपका hand return, ओके, यह होना चाहिए, बाकी तो खेर मैंने आपको सारी चीज़े दी, वो मैंने बता दी है, जो जो important है, ओके, तो अ एक dashboard का, उसका पूरा link आपको मैंने share करते हैं, बाकी और एक चीज़, आप यहापे scan भी कर सकते हो, अगर आपको website को visit करना है, बाकी जो है, आपको बहुत सारी recruitments ये channel पे हर दीन मिलते रहेंगे, so subscribe, like, share करना, मत भूलना, and thank you all, कोई अगर आपको problem है, तो comment में पूछ सकत हो, जवाब मिल जाएगा, previous cut-offs का एक वीडियो में आपको आगे बताऊंगा, कि August में exam है, थोड़ा time है, जो ले विगरा मैं आपको in detail में, last year का कितनी vacancies थी, क्या cut-off था, सारी information आपको in detail बताऊंगा, so practice करो, maximum, क्योंकि score ज्यादा high होता है, paper simple, थोड़ा बहुत होता ही है So thank you all, all the best and we'll see you in next time.